Hi guys, good morning, this है शक्ति फ्रॉम कंसेप्चुअल। तो गाइज मैं यहाँ पे अपना पहला ट्रेड ले चुका हूँ। सैंतीस तीन सौ की कॉल को मैंने राइट किया है और ट्रेड अभी हमारे फेवर में ही है। मुझे यहाँ पे सात आठ पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है। कुछ देर पहले ही जो मेरा प्रॉफिट था इससे भी बड़ा था, मुझे पचास साठ पॉइंट्स मिल रहे थे, पर वहाँ पे मैं अपना प्रॉफिट बुक नहीं कर सकता था क्योंकि मेरा यहाँ पे जो टारगेट था वो था एक सौ बीस पॉइंट का और जो मेरा इनिशियल स्टॉप लॉस था वो था सिर्फ और सिर्फ साठ पॉइंट का। तो मतलब one is to two risk and reward में मैं खेल रहा हूँ आज। स्कैल्पिंग वाला दिन है, स्कैल्पिंग वाले दिन मेरे स्टॉप लॉसेस जो है और भी छोटे होते हैं और मेरा रिवॉर्ड जो है वो बढ़ जाता है। तो वन इज टू टू का रिस्क एंड रिवॉर्ड है। ट्रेड अभी हमारे फेवर में ही, मुझे यहाँ पे प्रॉफिट भी हो रहा है चौदह पंद्रह सौ रुपये के आसपास। देखते हैं गाइस कितनी देर लगती है हमारे टारगेट आने में, या फिर यहाँ से मार्केट अगर पलट जाती है तो मुझे एग्जिट भी करना पड़ेगा अपनी पोजीशन से छोटे से स्टॉप लॉस के साथ। तो गाइस इनिशियल जो मेरा स्टॉप लॉस था वो था चालीस, अ, साठ पॉइंट का, पर अभी जैसे कि इसने हमें कुछ प्रॉफिट्स दिखा दिए हैं, मेरा स्टॉप लॉस ट्रेल होके और भी नीचे आ जाना चाहिए और मैं यहाँ पे बड़ा नुकसान नहीं लेने वाला। पर अगर मेरे ट्रेड ये फेवर में जाता है तो यहाँ पे जो मेरा इनिशियल टारगेट है वो है 120 पॉइंट का, जहाँ पे मैं अपनी आधी क्वांटिटी एग्जिट करूंगा, रिमेनिंग क्वांटिटी होल्ड करूंगा बड़े टारगेट के लिए। तो गाइज मुझे एग्जिट करना पड़ा अपनी पोजीशन से। मार्केट जो है पलट चुकी है, bank nifty धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और वहां पे मैं बड़ा नुकसान नहीं लेना चाहता। हालांकि जो मेरा इनिशियल स्टॉप लॉस था वही काफ़ी छोटा था, सिर्फ और सिर्फ छः हज़ार रुपये का मेरा स्टॉप लॉस था। इतने का तो उसने मुझे प्रॉफिट दिखा दिया था, पर प्रॉफिट मुझे वहां पे बुक नहीं करना था क्योंकि छः हज़ार का प्रॉफिट बहुत छोटा है और छः हज़ार रुपये का नुकसान भी बहुत छोटा है। मुझे प्रॉफिट बड़ा चाहिए था पर नुकसान ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए। नुकसान 6000 का मैक्सिमम हो सकता था, पर जैसे ही उसने मुझे प्रॉफिट दिखाया कुछ मेरे स्टॉप लॉसेस ऊपर से ट्रेल होकर नीचे की तरफ आए और वहाँ पे गाइस डिसिप्लिन मेंटेन करते हुए मुझे एग्जिट ही करना पड़ेगा अगर मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया तो। हालांकि अभी प्राइस जो है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेरा लेके वापस नीचे की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। हो सकता है कुछ देर में दोबारा से भाव जो है 400 आ जाए, 350 आ जाए, 300 आ जाए, या फिर जो मेरा 290 पे टारगेट था इनिशियल वो अचीव हो जाए। पर गाइस मार्केट आपको मौके देती रहती है, बार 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 मौके देती है। हमें स्ट्रगल नहीं करनी मार्केट के अंदर, हमें मार्केट से फाइट नहीं करनी, जिस तरफ मार्केट जा रही है उसी तरफ ट्रेड लेना है। स्कैल्पिंग वाला दिन है, मुझे दोबारा से मौका मिल सकता है कहीं ना कहीं एंटर करने का। ऐसा नहीं कि मैं ट्रेड नहीं ले पाऊंगा, दोबारा दोबारा मौका मिलेगा फिर से एंटर कर जाऊंगा और कोई गारंटी भी नहीं है नेक्स्ट ट्रेड चले। हो सकता है नेक्स्ट ट्रेड लूँ वहां पे भी मुझे नुकसान हो जाए, पर इस चीज़ की गारंटी है कि नुकसान मेरा छोटा ही होगा, क्योंकि जहां पे मुझे नुकसान होता है वहां पे मैं छोटे से स्टॉप लॉस से एग्जिट कर जाता हूँ, ट्रेड मेरे फेवर में जाता है, वापस से मुझे नुकसान देने लग जाता है, तो मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, तो मेरा नुकसान जो है उससे भी और छोटा होगा। तो गाइज ट्रेलिंग स्टॉप लॉसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टॉप लॉसेस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्राइस अगर आपके फेवर में जा रहा है, भाव अगर आपके फेवर में चल रहा है, ट्रेड आपके हिसाब से चल रहा है, तो वहां पे एग्जिट करना नहीं बनता, वहां पे छोटा प्रॉफिट नहीं लेना, नुकसान को छोटा रखना है पर प्रॉफिट को छोटा नहीं रखना, वहां पे बने रहो, राइट। तो देखते हैं गाइस, अगर मेरे को कोई ट्रेड मिलता है तो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा, ट्रेड नहीं मिलेगा, दोबारा कोई सिग्नल नहीं आएगा, then I will not enter.
तो गाइज मैं अपना सेकंड ट्रेड भी ले चुका हूँ और वहाँ पे अच्छे खासे पॉइंट्स हमें मिले। जैसे ही मुझे ऊपर की तरफ का ट्रिगर मिला, जैसे ही मुझे ऊपर की तरफ का सिग्नल मिला कि यहाँ से bank nifty ऊपर जा सकता है, वहाँ पे मैंने सैंतीस आठ सौ की पुट को बेचा। खैर यहाँ पे मैंने पुट को बेचा, मैं कॉल को खरीद भी सकता था, कॉल को खरीदता वहाँ पे भी अच्छे खासे पॉइंट्स बनते, पुट को मैंने बेचा तो वहाँ पे भी हमें अच्छे खासे पॉइंट्स मिल गए। तो जितने भी न्यू ज्वाइनीज हैं जिन्होंने रिसेंटली conceptual trading ज्वाइन किया है, ये वीडियो देखते टाइम वैलिडेट करेंगे अपने लेवल्स को, bank nifty स्पॉट चार्ट खोलेंगे, वहाँ पे अपना सेटअप लगाएंगे। तो guys start of the day जो मैंने डाउन साइड ट्रेड लिया था, जो मैंने एक बेयरिश ट्रेड लिया था, मैंने वहाँ पे कॉल को शॉर्ट किया था। कुछ देर ट्रेड हमारे हिसाब से चला, पर bank nifty में एक ऊपर की तरफ का रिवर्सल आ गया, तो मुझे एग्जिट करना पड़ा अपनी पोजीशन से। मेरा वहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया और छोटा सा नुकसान हुआ दो तीन हज़ार रुपये के आसपास। तो भाई जब तक छोटे छोटे नुकसान में एग्जिट करते रहोगे ना, तब तक दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि मार्केट में अपॉर्चुनिटीज आती रहेंगी। मार्केट में ऐसी अपॉर्चुनिटीज आएंगी जो बहुत बड़ा मूव दे जाएंगे और आपका स्टॉप लॉस उस टाइम पे हिट नहीं होगा, जैसा कि सेकंड ट्रिगर में हुआ। तो 1239 पे, एग्जैक्टली 1239 पे हमें एक अपसाइड सिग्नल मिला, राइट। वहां पे एक पॉइंट का भी, मतलब एक पॉइंट भी वहां से bank nifty नहीं पलटा और ऊपर की तरफ भागता चला गया। तो ऐसा नहीं है कि हमारे हमेशा स्टॉप लॉस हिट होंगे, स्टॉप लॉस हिट हो सकते हैं, मार्केट हमारे फेवर में भी जाएगी, हमारे अगेंस्ट भी जाएगी। सुबह जो मैंने ट्रेड लिया, अगर मैं उसमें से एग्जिट नहीं करता, इस टाइम पे bank nifty जो है बहुत ऊपर खड़ा हुआ है, वहां पे एग्जिट करना जरूरी था, क्योंकि कहीं पे भी bank nifty किसी भी टाइम जा सकता है। हमें सिर्फ और सिर्फ फॉलो करना है चार्ट को और मार्केट सेंटीमेंट्स को। तो जिस तरह से आज मार्केट सेंटीमेंट्स है, हमें दोनों ही तरफ के मूव देखने को मिल सकते थे और वही देखने को हमें मिल रहा है। इसीलिए हमने स्कैल्पिंग प्रेफर की, हम स्कैल्पिंग करेंगे, जो भी ट्रिगर आएंगे हर ट्रिगर में काम करेंगे। तो दो ट्रिगर आए स्टार्ट ऑफ द डे, वहां पे वो काम नहीं किया, कोई बात नहीं, छोटा सा मुझे नुकसान देके चला गया दो तीन हज़ार का। सेकंड ट्रिगर मिला, वहां पे भी मैंने छोटे स्टॉप लॉस से काम किया और वहां पे वो चल गया और बहुत बढ़िया मूव देके चला गया। जहां पे हमें ट्रिगर मिला वहां से bank nifty अभी डे, डे के हाई प्राइस पे ही ट्रेड कर रहा है। और जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं कुछ प्रॉफिट्स अपने बुक कर लेता हूं, वहां पे मैंने कुछ प्रॉफिट्स अपने बुक किए। जैसे मेरा इनिशियल टारगेट हुआ, वहां से फिर bank nifty दोबारा से नीचे आने की कोशिश कर रहा था, मैंने एग्जिट कर लिया, मेरा दोबारा से ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो जब तक मार्केट हमारे हिसाब से चलती रहेगी वहां पे हम मार्केट में बैठे रहेंगे। जैसे ही मार्केट अगेंस्ट जाएगी छोटे से नुकसान में एग्जिट। हालांकि अभी bank nifty दोबारा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, पर मेरे पास कोई सिग्नल नहीं है दोबारा एंट्री करने का, तो मैं जबरदस्ती ट्रेड नहीं लूंगा, जबरदस्ती एंट्री नहीं करूंगा यहाँ पे, राइट। तो चार्ट अपना खोलो, सेटअप लगाओ, दो में से एक ट्रेड चला, एक नहीं चला, एक जगह छोटा सा नुकसान लेके हम बाहर चले गए, दूसरी जगह हमें बड़ा प्रॉफिट हो गया, बड़े पॉइंट्स, क्योंकि bank nifty ने मूव ही इतना बड़ा दे दिया। अगर bank nifty बड़ा मूव देगा तो ऑब्वियस ही बात है, चाहे हम कॉल खरीदें चाहे पुट बेचें, दोनों ही जगह फायदा होगा। इनफैक्ट अगर कॉल खरीदते उसमें तो और बड़ा फायदा हो जाता, पर मुझे राइटिंग ज़्यादा पसंद है। अगर मार्केट साइडवेज हो जाती तब भी मैं प्रॉफिट में निकल आता या तब भी मेरे को उस चीज़ का एडवांटेज मिलता। तो राइटिंग और बाइंग में ज़्यादा फर्क नहीं है गाइस। देखिए मार्केट अगर चलेगी तो दोनों ही फायदे देंगे, पर फर्क इस चीज़ का आता है अगर मार्केट नहीं चली, साइडवेज हो गई, तो राइटर्स जो हैं वो कहीं ना कहीं अपना को संभाल पाते हैं, उनके स्टॉप लॉस हिट नहीं होते, पर बायर के स्टॉप लॉस जो है हिट हो जाते हैं। पर मार्केट अगर बड़ा मूव देगी वहां पे बायर्स जो है वो बाजी मार जाते हैं, जैसे कि आज देखने को मिला, ट्रिगर आया, बाइंग किया होता, मतलब ढाई सौ कितने पॉइंट की मूवमेंट आ गई यहाँ पे, लगभग ढाई सौ पॉइंट की मूवमेंट आ गई, तो बाय किया होता तो और ज़्यादा प्रॉफिट निकल सकता था। अभी यहाँ से दो तीन सौ पॉइंट bank nifty और ऊपर चला जाएगा तो बायर्स की चांदी हो जाएगी।
राइट। पर खैर अभी मार्केट पलटने की कोशिश कर रही है, bank nifty अभी वापस नीचे आने की कोशिश कर रहा है। तो हमें मार्केट से जूझना नहीं है, लड़ाई नहीं करनी। जिस तरफ मार्केट जाएगी उस तरफ का ट्रेड लेंगे छोटे से स्टॉप लॉस के साथ और वहाँ पे वेट करेंगे अगर ट्रेड हमारे फेवर में चल रहा है बड़े टारगेट्स का। और जो लोग बात करते हैं एक्यूरेसी की कि स्ट्रेटेजी को 99% एक्यूरेट होना चाहिए या 90% एक्यूरेट होना चाहिए, तो उनके लिए आंसर है कि भाई आज मेरी जो एक्यूरेसी थी सिर्फ और सिर्फ 50% थी। दो में से एक ट्रेड चला, एक ट्रेड नहीं चला, तो एक्यूरेसी बन जाती है 50%। जहाँ पे नहीं चला छोटे से नुकसान में एग्जिट कर गया, जहाँ पे चला वहाँ पे मैंने वेट किया बड़े प्रॉफिट के लिए। तो एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती, आपका डिसिप्लिन मैटर करता है, रिस्क एंड रिवॉर्ड मैटर करता है। अगर आपकी जो स्ट्रेटेजी है 50%, 60%, 70% तक भी ठीक है, तो भी आप मार्केट में पैसा बना जाओगे। अगर वो नहीं चल रही तो छोटे से नुकसान में एग्जिट कर जाओ, और जहां चल रही है वहां पे बने रहो ट्रेड के अंदर, राइट। चलिए ठीक है गाइस, टाइम हो चुका है एक बज के सत्ताईस मिनट। देखते हैं आगे मार्केट किस तरफ जाती है। मैं मार्केट को ट्रैक तो कर रहा हूँ पर आगे फर्दर मैं कोई ट्रेड नहीं लूँगा। ऑलरेडी मैं दो ट्रेड ले चुका हूँ और I think it is enough for the day. तो गाइस अभी तो bank nifty रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, bank nifty ऊपर भागता ही जा रहा है। ये देखिए यहाँ पे कहीं पे हमें सिग्नल मिला था बारह बज के उनतालीस मिनट पे, ट्वेल्व थर्टी नाइन पे, और वहाँ से अभी तक bank nifty ने कितनी बढ़िया उछाल हमें दिखा दी है। और अभी डे के हाई प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, thirty seven seven sixty eight is the level right now.